हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा तीसरी के विद्यार्थियों के लिए विषय हिंदी विशिष्ट की worksheet लेकर आ चुके हैं। माह march ki worksheet आज हमारे पास है और आज के इस वीडियो में आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिलने वाले हैं। मीन्स फुल सॉल्यूशन आज आपको इस वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि जब भी हम worksheet के वीडियोस अपलोड करें तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम डालना है, विद्यार्थी का नाम। इसके बाद सेकंड नंबर पे यहाँ पे पिता का नाम डालना है और नीचे यहाँ पे शाला का नाम डालना है जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं। इसके बाद कक्षा तीसरी आपको यहाँ पे डाल देना है और नीचे कुछ निर्देश दिए गए हैं जिनको आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, यहाँ से देखिए worksheet पर कार्य प्रारंभ करें, यहाँ से worksheet पर कार्य शुरू हो जाता है। तो सबसे पहला प्रश्न देखिए, इसके पहले यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं। सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है, मीन सभी प्रश्नों को हल करना यहाँ पे अनिवार्य है, कंपलसरी है। खंड आ है आपका टोटल तीस मार्क्स का, खंड बा है आपका बीस मार्क्स का, टोटल पचास मार्क्स की आपकी ये worksheet है। तो पहला प्रश्न आप देख सकते हैं, होली पाठ के आधार पर बतलाइए कि किस घटना के बाद होली जलाना आरंभ हुआ। तो इसका उत्तर देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा, यही पूरा उत्तर आपको अपनी worksheet में लिख देना है। हिरण्यकश्यप, देखिए हिरण्यकश्यप की बहन को वरदान था कि वह आग में भस्म नहीं हो सकती, इसलिए होलिका ने प्रहलाद को गोद में लेकर आग में बैठ गई, परंतु होलिका जल गई और प्रहलाद सच्चाई की राह एवं धार्मिक प्रकृति का होने के कारण बच गया। तब से ही उनकी याद में यह होलिका दहन किया जाता है। तो यही पूरा उत्तर आपको अपनी worksheet में लिख लेना है। इसके बाद दूसरा प्रश्न अब हम देखेंगे। तो दूसरा प्रश्न यहाँ पे आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, पांच पालतू जानवरों के नाम लिखते हुए बतलाइए कि वे हमारे किस प्रकार काम आते हैं। तो यहाँ पे पांच पालतू जानवर के नाम लिखना है और यहाँ पे देखिए बतलाना है कि वे हमारे किस काम में आते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे गाय लिख देना है। देखिए गाय दूध देती है हमें, तो यहाँ पे दूध लिख देना है। इसके बाद बैल खेत में काम में आता है, हल जोतने में। इसके बाद कुत्ता घर की रखवाली में, और इसी तरीके से आप दो पालतू जानवर लिख सकते हैं। इसके बाद बकरी भी आप लिख सकते हैं और अन्य जानवर लिख सकते हैं। घोड़ा लिख सकते हैं, घोड़ा रथ के लिए काम में आता है। और इसके बाद आगे बढ़ेंगे, तीसरा प्रश्न अब हम देखेंगे। तो तीसरा प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, आप घर के किन किन कामों में मदद करते हैं और कैसे। कोई पांच आपको लिखना है, आप घर के कामों में किस प्रकार से मदद करते हैं और किन किन कामों में मदद करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लिखना है खाना बनाने में। तो यहाँ पे देखिए सब्जी काट कर, और इसके बाद सफाई करने में जैसे झाड़ू लगाकर आप मदद करते हैं। इसके बाद और तीन काम आप अपने मन से लिख सकते हैं, जो भी काम आप करते हैं, क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट्स के काम अलग-अलग होंगे। कुछ स्टूडेंट्स कुछ काम करते होंगे, दूसरे स्टूडेंट्स कुछ काम करते होंगे, तो आप तीन अपने मन से लिख सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, चौथा प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, किन्हीं पांच पक्षियों के नाम लिखिए और उनके रंग भी लिखिए। अब कोई पांच पक्षी के नाम आपको यहाँ पे लिखना है और उनके रंग लिखना है। तो सबसे पहले देखिए कौआ आपको लिख देना है, यहाँ पे उत्तर लिखा हुआ है कौआ लिखना है, कौए का रंग काला होता है। इसके बाद कोयल का रंग भी काला होता है। तोता लिख देना है, तोता का रंग हरा होता है। कबूतर का रंग सफ़ेद होता है। और एक पक्षी का नाम और आप लिख सकते हैं, जैसे कि गौरैया का लिख सकते हैं, गौरैया चिड़िया, इसका रंग आप लिख देंगे तो यहाँ पे लिख देना है आपको। और इसके बाद देखिए पांचवा प्रश्न स्क्रीन पर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, पेड़ पौधों से हमें क्या-क्या प्राप्त होता है। तो पेड़ पौधों से हमें क्या-क्या प्राप्त होता है, इसका उत्तर आपको लिखना है। तो यहाँ पे देखिए पेड़ पौधों से हमें निम्न चीज़ें प्राप्त होती हैं, लकड़ी, फूल और यहाँ पे फल और सब्जियाँ। तो यही पूरा उत्तर आपको लिख देना है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे देखिए छठवां प्रश्न, यहाँ से प्रोजेक्ट वर्क आपका शुरू हो गया है, प्रोजेक्ट कार्य है, खंड बा है। यहाँ पे देखिए छठवां प्रश्न है, आपकी पाठ्य पुस्तक की कविता छोटी सी प्याऊ में जल का महत्व बताया गया है। आपके आसपास जल कहाँ कहाँ से प्राप्त होता होता है। देखिए जानकारी एकत्रित कीजिए और इन स्रोतों के एकत्र, देखिए यहाँ पे चित्र एकत्रित कर चिपकाइए कोई पांच। अब यहाँ पे आप चित्र चिपका भी सकते हैं और चित्र बना भी सकते हैं। तो जल स्रोत जैसे कि नदी, तो नदी का आपको यहाँ पे देखिए नदी लिख देना है और यहाँ पे नदी का चित्र बना देना है। इस प्रकार से आप चित्र बना सकते हैं या फिर चिपका सकते हैं। इसके बाद आप तालाब भी लिख सकते हैं और यहाँ पे तालाब का चित्र आप बना सकते हैं। और इसी तरीके से देखिए यहाँ पे कितने पूछे गए हैं, पांच पूछे गए हैं, तो पांच चित्र आपको बना देना है और नाम लिख देना है। और यहाँ पे कुआं लिख सकते हैं आप, इसी तरीके से पांच आपको लिख देना है। इसके बाद सातवां प्रश्न स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, निर्देश अनुसार, देखिए यहाँ पर निर्देश अनुसार शब्द पहेली भरिए। अब यहाँ पे निर्देश अनुसार शब्द पहेली आपको भरना है। तो यहाँ पे देखिए पहेली पूरी भरी हुई है, आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज कीजिए और पहेली को भर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए खेती में उपयोग होने वाला यंत्र कौन सा है, तो खेती में उपयोग होने वाला यंत्र देखिए यहाँ पे लिखा होगा पहले वाले में, देखिए बाएं से दाएं जाना है, इसके बाद ऊपर से नीचे। तो खेती में यंत्र कौन सा उपयोग होता है, हल होता है। इसके बाद दूसरा देखिए रंग बदलने वाला जीव, रंग बदलने वाला जीव गिरगिट है, तो यहाँ पे गिरगिट लिखा हुआ है। इसके बाद इसी में तीसरा देखिए परास्त करने के लिए एक और शब्द होगा, तो यहाँ पे देखिए शब्द आपको लिखना है, तो परास्त के लिए तो यहाँ पे हराना हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए चौथा इसी में दिया गया है हाथ का पर्यायवाची या करने का भाव, तो यहाँ पे देखिए पर्यायवाची लिखना है, तो यहाँ पे देखिए चौथे का यहाँ पे कर लिखा हुआ है, इसी तरीके से आपको लिख लेना है बाएं से दाएं। इसके बाद ऊपर से नीचे देखेंगे हम, तो यहाँ पे देखिए मकान गृह, यहाँ पे सबसे पहले प्रश्न देखिए मकान गृह का एक पर्यायवाची शब्द, तो अब हमें ऊपर से नीचे आना है, तो यहाँ पर घर लिख देना है आपको। इसके बाद दूसरा है आपकी भाषा यहाँ पे देखिए भारतीय पाठ्य पुस्तक के पाठ चार जीप के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे देखिए जो दूसरा है, यहाँ पे ऊपर से नीचे देखिए, यहाँ पे गिलहरी, तो यहाँ पे आपको गिलहरी लिख देना है। इसके बाद तीसरा इसी में दिया गया है, देखिए उठना शब्द का विलोम शब्द होगा, उठना का विलोम शब्द क्या होगा, तो गिरना हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखा हुआ है। इसके बाद इसी में चौथा दिया गया है, नगर के लिए एक पर्यायवाची शब्द होगा, तो नगर के लिए पर्यायवाची शब्द होगा शहर, तो यहाँ पे आपको शहर लिख देना है। इसके बाद बच्चों देखिए आपकी worksheet यहाँ पे ख़त्म हो चुकी है, सभी प्रश्नों के उत्तर आपको मिल गए हैं। I hope video आप सभी को पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, और कोई भी समस्या आए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए।